Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे विभिन्न प्रकार की पट्टियों के बारे में और उनके उपयोग के बारे में। ये tgt के सिलेबस से unit 3 का लास्ट पॉइंट है हमारा, जिसे आज हम डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हम विभिन्न प्रकार की पट्टियों के बारे में पढ़ेंगे। पट्टियाँ बेसिकली एक जब भी कोई दुर्घटना होती है उसमें एक फर्स्ट एड के तौर पर काम करती है, जिसका उपयोग किसी भी जो स्थान अस्थि भंग हुई है या जहाँ चोट लगी है, जहाँ से रक्त स्राव हो रहा है, या फिर कोई भी ऐसी परिस्थिति है जिसको एट अ टाइम हैंडल को, सिचुएशन को हैंडल करने के लिए जब हम कोई पट्टी का प्रयोग करते हैं तो वो हमारी पट्टी, जिसे हम इंग्लिश में ड्रेसिंग भी कहते हैं, वो उस समय पर व्यक्ति को, रोगी को आराम देने का काम करती है। ये बेसिकली आपकी जो आ, कोई भी हड्डी टूटी है या फिर कहीं पर चोट लग गई है या फिर आपका बहुत ज़्यादा ब्लड जो है वो ब्लीडिंग हो रही है, उन सब चीज़ों को रोकने के लिए बहुत ही अच्छा एक पट्टी जो है वो साफ और विसंक्रमित एक उपाय होता है, जो कि डॉक्टर तक ले जाने के लिए आपको सहयोग करता है और आपकी जो चोट है या जो स्थिति है उसको और बिगाड़ने से बचाता है। हमारी जो पट्टियां हैं वो विभिन्न प्रकार की हो सकती हैं और प्रकार के बेसिस पर ही हम इनको यूज़ करते हैं। जैसे कि तिकोनी पट्टी, जो तिकोनी पट्टी होती है वो एक चौकोर कपड़ा होता है जिसको साइड से ऐसे बीच में से काट देते हैं और काटने के बाद हमारे पास मिलता है एक इस तरीके का कपड़ा जिसे ऊपर हम शीर्ष कहते हैं और यहाँ पर इनको हम एंड्स कहते हैं। और इसके थ्रू हम जो कोई प्रॉब्लम होती है जहाँ पर भी लगी हुई है किसी व्यक्ति को, उसको हम सपोर्ट देकर उस प्रॉब्लम को, सिचुएशन को हैंडल कर लेते हैं। ये यूजुअली मार्किन या फिर लट्ठे के कपड़ा जो होता है उसमें से बनाई जाती है। फिर उसके बाद आती है हमारी लंबी पट्टी। लंबी पट्टी जो हमारी नॉर्मली होती है ये जालीदार ऐसे ऐसे होती है जो हमारे डॉक्टर्स की जो डॉक्टर्स भी इसको यूज़ करते हैं और हमारे फर्स्ट एड में बहुत आसानी से ये मिल जाती है। ये जो पट्टी होती है ये डेढ़ मीटर करीब डेढ़ मीटर से बारह मीटर तक लंबी होती है और इसकी zero point four centimetre to nine centimetre ये चौड़ी हो सकती है। इसको आप किसी भी साइड पर मोड़ सकते हैं और कहीं भी घाव लगाए या चीरा लगाए तो वहां पर इसको हम बांध सकते हैं। फिर आती है हमारी चिंटेदार पट्टी। चिंटेदार पट्टी बेसिकली कुछ नहीं होता, ये जो है, ये जो पट्टी हमारी होती है वो एक कपड़ा होता है जिसको हम बीच में से कुछ इस तरीके से फाड़ देते हैं कि इसके एंड्स जो होते हैं वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं और हम इसकी जो नॉट्स होती हैं उन्हें आसानी से बाद में बना सकते हैं। और ये जो चिंटेदार पट्टी होती है वो जगड़े जबड़े पर, नाक पर, वक्ष स्थल पर, इन जगह पर बांधने के काम आती है।
ये हमारी हो गई कुछ बेसिक partiyan जो इम्पोर्टेंट हैं और जो इन्हीं के बेसिस पर बाकी हमारी जो पट्टियाँ होती हैं उनको डिवाइड किया जाता है, जैसे कि कपास धुंध पट्टी, लोचदार पट्टी, बैंड पट्टी, पट्टी जांघिया या यूनिवर्सल पट्टी। यूनिवर्सल पट्टी जो होती है वो बेसिकली आपके हॉस्पिटल्स में यूज होती है। जांघिया पट्टी आपकी जांघ के लिए, बैंड बेल्ट जो पट्टी होती है वो आपके टमी के लिए यानी कि आपके पेट के लिए यूज होती है। लोचदार पट्टी जो होती है वो स्ट्रेचेबल पट्टी होती है जिसको आप खींचकर बांध सकते हैं। कपास धुन जो पट्टी होती है वो कॉटन की पट्टी होती है। इस तरीके से हम कई तरीके से पट्टियों को डिवाइड कर सकते हैं। बेसिकली अगर हम देखें तो एक और डिवीजन हमारा हो सकता है पट्टियों का, वो है चिकित्सा के आधार पर और पट्टी बांधने के आधार पर, यानी कि कहें पट्टियों के उपयोग के आधार पर। तो चिकित्सा के आधार पर एक होती है मरहम पट्टी और दूसरी होती है सामान्य पट्टी। जो हमारी मरहम पट्टी है उसको फिर से हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, सूखी पट्टी और गीली पट्टी। सूखी पट्टी का प्रयोग किसी घाव को रक्षा करने के लिए, उसको भरने के लिए, उस पर दबाव डालने के लिए किया जाता है। सामान्यतः यह पट्टियां जालीदार महीन कपड़े की होती हैं तथा निसंक्रमित अवस्था में प्लास्टिक पेपर में बंद रहती हैं। आकस्मिक दुर्घटना के समय पर इनके उपलब्ध होने तक इनके स्थान पर स्वच्छ फलालेन कपड़े के टुकड़े और रूमाल या कागज का उपयोग किया जा सकता है। गीली पट्टी जो होती है, जिसे हम गीली मरहम पट्टी कहते हैं, दो तरीके की होती है, ठंडी पट्टी और दूसरी हमारी गर्म पट्टी। ठंडी पट्टी या पीड़ा, सूजन, आंतरिक स्राव को कम करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। ये स्वच्छ कपड़े, रूमाल अथवा फलालेन के कपड़े के चार तरह कर, तह करके, मतलब फोर फोल्ड्स करके ठंडे पानी में भिगोकर प्रभावित अंग पर रखी जाती है। इन्हें गीला एवं ठंडा बनाए रखने के लिए समय समय पर बदलते रहना चाहिए। और जो गर्म पट्टी होती है इनका उपयोग गुम चोट की पीड़ा को कम करने के लिए, फोड़ों पर को पकाने के लिए, सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। ठंडी पट्टी के समान इसे भी कपड़े के चार फोल्ड्स करके बनाया जाता है और गर्म पानी के भगोने में भिगोकर प्रभावित अंग पर रखा जाता है। प्रभावित अंग या फिर टारगेटेड एरिया को लगातार गर्मी प्रदान करने के लिए पट्टी को बार बार बदलते रहना चाहिए। ये वाले जो मैंने पट्टी का प्रकार है, ये मैंने particularly UP board solution dot com ऐसे करके एक साइट थी, वहां पर मुझे मिला था, क्योंकि मैंने बताया कि ये वाला टॉपिक जो है वो आपको पुरानी बुक्स में बहुत अच्छा मिलेगा, अभी की बुक्स में इसके बारे में ज़्यादा कुछ डिस्क्राइब नहीं किया हुआ है। तो मेरे पास इसके बहुत अच्छे नोट्स नहीं थे, तो मैंने बहुत सर्च करने के बाद में कुछ कुछ जो मुझे जहाँ से जैसे नोट्स मिले हैं मैंने आपके लिए वो अरेंज किया है। और भी आगे अगर मेरे को इस टॉपिक पर कुछ मिलेगा तो श्योरली मैं आप पर आपको और वीडियो अपलोड कर दूंगी, पार्ट टू पार्ट थ्री ऐसे करके। फिलहाल अगर आपको इसके बारे में कुछ पढ़ना है तो आप इस साइट पर जाकर पढ़ सकते हैं। ऑल्दो बहुत कुछ अच्छा नहीं है, बट हाँ काम चलाऊ आपको वहां पर मिल जाएगा, आपको कुछ और, और डीपली अंडरस्टैंड करना है तो।
फिर उसके हम बात बात कर रहे थे, जैसे कि हमने डिस्क्राइब किया कि जो पट्टी होती है वो गीली और सूखी दो प्रकार की होती हैं। तो गीली जो है वो घाव को ढकने के लिए, दबाव को कम करने के लिए, मक्खियों वगैरह से बचाने के लिए और बाहर रक्तस्राव को रोकने के लिए यूज होती है। और जो गीली पट्टी होती है वो गीली पट्टी जो होती है वो आंतरिक रक्तस्राव को रोकने के लिए होती है, सूजन दर्द को कम करने के लिए होती है। गीली पट्टी को हम बेसिकली फिर से दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, गर्म सेक हेतु और ठंडे सेक हेतु। गर्म सेक हेतु मतलब जो हम जो गीली पट्टी है उसको गर्म पानी में भिगोकर जब उसको रखते हैं तो वो दर्द कम करने के काम आती है, और जब हम उसे ठंडे पानी में यूज करते हैं तो ये दर्द, सूजन, स्राव को रोकने के काम आती है। सामान्य पट्टी, ये हमारा है दूसरा प्रकार। सामान्य पट्टी जो है वो हमारी लंबी पट्टी हो सकती है, बहुपक्षी, चिपकने वाली पट्टी और तिकोनी पट्टी। इनको हम चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। लंबी पट्टी जो होती है वो एंटी एंटीबैक्टीरियल होती है, ये जालीनुमा होती है, पाँच सेंटीमीटर लंबी और ढाई सेंटीमीटर चौड़ी होती है। ये आपकी कोहनी पर, आपकी भुजा पर, यानी कि अपने हाथ पर, आपकी हथेली पर इसको यूज किया जाता है। इस तरीके की ये जो पट्टी होती है ये आपने देखी होगी, मोस्ट कॉमनली हमारे फर्स्ट एड बॉक्स में मिल जाती है। फिर है तिकोनी पट्टी। तिकोनी पट्टी जो बहुत कॉमनली यूज्ड होती है, ये 250 वर्ग सेंटीमीटर के कपड़े से बनती है। एक कपड़ा, चौकोर कपड़ा हम लेते हैं, उसको बीच से काट लेते हैं, जैसा कि मैंने अभी कहा था। इंग्लिश में कहें तो ये ऊपर का हिस्सा पॉइंट होता है और हमारे जो साइड के हिस्से होते हैं उन्हें एंड्स कहते हैं। ये छाती, जबड़े, पीठ, कोहनी पर यूज की जाती है और इनमें रीफ नॉट को यूज किया जाता है। मोस्टली जो आपकी partiyan हैं उनमें रीफ नॉट को बांधा जाता है, उसी के थ्रू आपकी जो तिकोनी पट्टी है उसको भी बांधा जाता है। तिकोनी पट्टी कुछ इस तरीके से बनती है, आपके पास एक कपड़ा होता है जिसे आप फोल्ड करते हैं और आपकी ये जो एंड जो हमारा होता है वो कुछ इस तरीके का होता है। इस तरीके से आप इसको बनाकर जो रोगी की जो करंट सिचुएशन है उसको हैंडल करते हैं। फिर होता है बहुपक्षी पट्टी। पूरी हड्डी को, को कवर करने के लिए इसको यूज किया जाता है। मतलब जो लॉन्ग होती है भाई, लंबी पट्टी है, वो बहुपक्षी पट्टी भी कहते हैं। ये डेढ़ मीटर, डेढ़ मतलब वन एंड हाफ टाइम्स इसको लपेट सकते हैं, इतनी लंबी होती है। फिर होती है चिपकने वाली पट्टी, जैसे फोड़े फुंसे पर जो आप बैंडेज लगाते हैं वो होती है आपकी चिपकने वाली पट्टी। ये संक्रमण से बचाने के लिए यूज होती है, ल्यूकोप्लास्ट ब्लास्टो से ये बनी हुई होती है। पट्टी बांधने के आधार पर भी हम पट्टियों को डिवाइड कर सकते हैं और उनका उपयोग भी उसी प्रकार से करते हैं। जैसे कि सामान्य लपेट पट्टी, जिसको हम राउंड राउंड लपेटते हैं या फिर उसको राउंड राउंड आप बांधते हैं, टाई अप करते हैं, ये फिंगर पर, शोल्डर पर या फिर रिस्ट पर बांधी जाती है। फिर उसके बाद आता है उल्टी लपेट। उल्टी लपेट पट्टी जो है आपके पैर पर और अग्रबाहु पर बांधी जाती है। इसको हम एट की शेप में बांधते हैं। जैसे कि आपको अगर अपनी जो आपका कलाई है उस पर बांधते हैं तो अंगूठे को लेते हुए आप एट बनाते हैं तब बांधते हैं। जब हमारे हाथ पे मोच आ जाती है या फिर हमारे पैर पे मोच आ जाती है तब हम इसको यूज करते हैं, जब हमारे टखने पर मोच आती है। तो फिर है स्पाइका। स्पाइका जो है वो आपके थंब पर या शोल्डर पर बनती है। ये समकोण बनाते हुए आपकी पट्टी बांधी जाती है, यानी कि आप इसमें 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। फिर है चिटपट्टी। छाती, ये छाती पर या नाक पर बांधी जाती हैं। छह चिटपट्टी हो सकती हैं, चार चिटपट्टी हो सकती हैं और ये असमान स्थान पर बांधी जाती हैं। चिटपट्टी जिन्हें हम चिंटेदार पट्टियां भी कह रहे थे, जो हमने बिल्कुल फर्स्ट स्लाइड में पढ़ा था, चिंटेदार पट्टी या फिर चिटपट्टी एक ही चीज होती है। तो यहाँ हमने अपने कंप्लीट कर लिए हैं टाइप्स ऑफ पट्टी और वो कहाँ बांधी जाती हैं, किस प्रकार से यूज होती हैं। I hope आपको ये वीडियो में समझ आ गया होगा। इससे ज़्यादा कंटेंट आपको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि इनसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते। बेसिकली आपके संक्रमण के जो रोग हैं उनसे क्वेश्चंस आते हैं, आप उसको बहुत अच्छे से तैयार कीजिए इस यूनिट में से। तो यहाँ मैंने कंप्लीट कर दिया है आपका थर्ड यूनिट। अभी हम लोग आ, कुछ अपनी और जो पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम मंडे से स्टार्ट कर देंगे अपना नेक्स्ट यूनिट जो है हमारी चाइल्ड डेवलपमेंट या जिसे हम बाल विकास कहते हैं। उसमें भी बहुत ज़्यादा सिलेबस इन्होंने पूछा नहीं है और उसमें से भी ज़्यादा क्वेश्चन आते नहीं है, बट स्टिल उसकी हम बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे सो that अगर कुछ आए भी उसमें से तो हम मिस ना करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you and have a good day. Bye bye.